परम सत्कार योग प्यारी साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji. शुक्राना शुक्राना सतगुर दा शुक्राना, पल पल करिए करदे रहिए लभदे रहिए बहाना। हाँ संगत जी, हम सतगुरु निरंकार दातार का हर पल शुक्राना करते रहें, जिनकी कृपा से हमें सेवा सिमरन सत्संग करने का भरपूर मौका मिल रहा है। और सतगुरु हमें हर पल समझाते हैं कि हमने अपने कर्म पर जोर देना है। ऐसे ही दासी एक story आप जी के चरणों में सच्ची घटना रखने जा रही है, आप जी प्रवान करें। जाने कर्मों से दुनिया सारी। हाँ संगत जी, ये किसी महात्मा ने विचार किए हैं, उन विचारों में हमें समझाया गया है, उस महात्मा ने हमें समझाया है, किसी व्यक्ति ने भले ही हाई एजुकेशन ना अचीव की हो या उसके पास काफी धन दौलत ना हो, लेकिन अगर वह महान करेक्टर का मालिक है, स्वामी है, तो उसे संसार में इज्जत अवश्य मिलेगी। संत महात्मा इस बात से पूरी तरह जानकार होते हैं। उन्हें जानकारी इस बात की होती है कि यदि धन नष्ट होता है तो कुछ भी नष्ट नहीं होता, यदि हेल्थ नष्ट होती है तो कुछ नष्ट होता है, पर यदि करैक्टर नष्ट होता है तो सब कुछ नष्ट हो जाता है। महात्मा ज्ञान के प्रकाश में विचरण करने और अपने उत्तम करैक्टर के कारण लोगों की प्रेरणा का स्रोत बनते हैं। भारत के कर्नाटक राज्य में गुलबर्गा नाम का जिला है, जिसे आजकल कलबुर्गी कहा जाता है। यहाँ सतगुरु की कृपा के पात्र बने अनेक निरंकारी भगत रहते हैं और हर संडे को सत्संग का आनंद लेते हैं। यहाँ हाल ही में जब Shri Sunil Ratra ji zonal incharge Karnataka की उपस्थिति में गुलबर्गा शहर में सत्संग का प्रोग्राम आयोजित किया, तो वहाँ पुलिस हेड कांस्टेबल बहन यशोदा जी भी उपस्थित हुई, प्रेजेंट हुई। सत्संग में आशीर्वाद लेने के लिए जब मंच संचालक ने उन्हें इनवाइट किया तो संगत के भाई बहन उत्सुक होकर देखने लगे कि यह बहन पहली बार ही सत्संग में आई हुई थी और यह उनके शब्दों से ही पता चल रहा था। अपने भाव व्यक्त करते हुए जब उन्होंने मिशन के एक सेवादार महात्मा श्री रघु जी का जिक्र करते हुए कहा कि आजकल लूटपाट, पॉकेट काटना, चेन स्नेचिंग आदि आम बात हो चुकी है और यह अवांछित गतिविधियां पुलिस डिपार्टमेंट के लिए भी एक चुनौती बन चुकी हैं। ऐसे हालात में महात्मा श्री रघु पवार जी जो ऑटो रिक्शा चलाते हैं, एक दिन अपने हाथ में एक बैग लेकर हमारे पुलिस स्टेशन आए और कहने लगे कि मैडम, भूलवश यह बैग मेरे ऑटो के ऑटो के पैसेंजर छोड़ गए हैं। इसमें दो कीमती मोबाइल फ़ोन हैं, काफ़ी सारे रुपए हैं और कुछ सोने के गहने भी हैं। प्लीज़ जिस किसी का भी ये बैग हो इसे उन तक पहुंचाने में मेरी हेल्प करें। यह बात सुनकर मैंने तुरंत अपने अधिकारियों से कांटेक्ट किया और उन्हें सारी बात बताई। इस प्रकार वह बैग जिनका था उन तक पहुंचाया गया। इस घटना के बाद मेरे मन में यह बात घर कर गई और मैं यह सोचने लगी कि रघु जी की ईमानदारी के पीछे कुछ तो कारण होगा और मैं यह जानने की कोशिश करने लगी कि एक ऑटो रिक्शा चलाने वाले व्यक्ति की ईमानदारी का कारण क्या है। बात की गहराई में जाने के लिए मैंने रघु जी से बात की तो उन्होंने बताया कि मैं निरंकारी सत्संग में जाता हूँ, सतगुरु की जो सिखलाई है उसी को मैं अमल में लाता हूँ। यदि आपको अच्छा लगे तो संडे को होने वाले सत्संग में आप भी आइए और देखिए कि वहाँ अलग-अलग भाषा वाले, अलग-अलग जाति धर्म वाले कैसे एक दूसरे का सम्मान करते हैं। सभी मिलजुल कर इस एक सर्वव्यापी परमपिता परमात्मा का यशोगान करते हैं। यशोदा जी अपनी बात कंटिन्यू कहते कहने लगी कि रघु जी ने यही कहा कि मुझे तो ज़्यादा कुछ बोलना नहीं आता है, आप यदि वहाँ सत्संग में आओगे तो आप अपने आप सब जान जाओगे। आज इन्हीं के कारण मैं आज आपके सामने खड़ी हूँ। सत्संग के बाद गुरु चर्चा हुई तो बड़ी खुशी के साथ उन्होंने कहा कि मैं आती रहूंगी और सत्संग में पार्टिसिपेट भी करूंगी। यह मेरा लक है, मेरा सौभाग्य है कि ऐसे लोगों के बीच में आने का मौका रघु पवार जी के कारण मिला है। sampuran avtar vani में शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज इस शब्द द्वारा हमें समझाते हैं, सुख शांति दे चाहवनो, जान लवो सुख किसदा ना, सहम रहे हो जिस तो हरदम, जान लवो दुख किस ना। इंसान जीवन में सुख तो चाहता है, लेकिन यदि अपने फर्ज नहीं निभाता, परमात्मा के प्रति शुक्र गुजार नहीं रहता, तो वह इंसान होकर भी इंसान नहीं होता। वह इंसानी शरीर पाकर भी हैवानों वाले काम करता है। इसे उसकी नादानी नहीं, शैतानी ही कहा जाएगा। इंसान को जीवन जीने का वास्तविक तरीका सतगुरु की शरण में आकर ही मिलता है। उसे सत्य का दरबार तो मिलता ही है। सच्चाई के रास्ते पर चलते हुए चैन सुकून भरा जीवन जीने का आनंद भी मिलता है। किस तरह इस महात्मा रघु जी के जीवन से ये बहन भी सत्संग में जुड़ गई। इस बहन ने भी किस तरह इस महात्मा का प्रचार किया और इस परमात्मा के कर्मों को देखते हुए मिशन के साथ जुड़ गई, ज्ञान भी ले लिया और सेवा सिमरन सत्संग भी करने लग गई। तो सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज भी आज हमें यही समझाते हैं कि हमने अपने कर्मों से प्रचार करना है। सतगुरु ऐसी बनूं मैं निरंकारी, जाने कर्मों से दुनिया सारी। हम ऐसे ऐसे हम महान निरंकारी बने कि हमारे कर्मों को देखकर ही सभी इस मिशन से जुड़ जाएं। सत परम ममतामयी निरंकारी राजमाता जी हमें अपने विचारों द्वारा समझाते हैं कि सतगुरु सारे संसार के लिए आते हैं। सतगुरु की महान कृपा होती है तभी संतों का संग मिलता है। संग तो हमें दुनिया में अनेकों मिल जाते हैं जो कुमति देने वाले होते हैं, लेकिन सुमति देने वाला तो सुमति देने वाला संग तो केवल महात्माओं का संग ही हुआ करता है। वास्तव में साधु का दरबार सभी इंसानों के लिए होता है। यहाँ सभी इंसान मिल बैठकर भक्ति कर सकते हैं। संसार में अनेकों ऐसे भेद डाले गए हैं कि आपस में मिलकर भक्ति हो ही नहीं सकती। अगर देखा जाए तो सिनेमा घर में सभी इकट्ठे हो सकते हैं, होटलों में सभी इकट्ठे हो सकते हैं, लेकिन जब भक्ति की बात आती है तो कहते हैं कि एक साथ भक्ति नहीं की जा सकती। जबकि महात्मा चारों वर्णों के लिए ही संसार में आते हैं। वे केवल हिंदू, सिख या केवल ईसाई के लिए नहीं आते, महात्मा हमेशा एकता का पाठ पढ़ाते हैं। उनके सामने जाति का कोई सवाल नहीं होता, मजहब का कोई सवाल नहीं होता, पढ़े अनपढ़े का कोई सवाल नहीं होता। वे तो सभी से प्यार करते हैं। यह प्यार कहाँ से खरीद, कहीं से खरीदा नहीं जाता, कहीं से मिलता नहीं है। यह मिलता है तो सतगुरु के दरबार से मिलता है, भक्तों संतों महापुरुषों से मिलता है, साध संगत माँ से मिलता है। जहाँ यह प्यार होता है वहाँ नफरत नहीं होती, और जहाँ नफरत होती है वहाँ प्यार नहीं होता। संतों द्वारा वचन चाहे सतयुग में कहे गए हों, द्वापर में कहे गए हों, त्रेता में कहे गए हों या कलयुग में कहे गए हों, ये हर इंसान के लिए कहे जाते हैं। ये किसी एक जाति के लिए, किसी एक मजहब के लिए नहीं कहे जाते। यह बात किसी बड़े छोटे के लिए नहीं होती, किसी अमीर के लिए नहीं होती, किसी गरीब के लिए नहीं होती, किसी पढ़े हुए के लिए नहीं होती, किसी अनपढ़ के लिए नहीं होती, बल्कि सारी ही मानवता के लिए होती है। ये सतगुरु सारे ही संसार को ये ब्रह्म का ज्ञान बांट रहा है। इसकी नजर में सभी है बराबर, इसने किया ना कभी किसी का निरादर। सतगुरु सबको अपने गले से लगाता है, जो शरण आवे तिस कंठ लगावे। जो इसकी शरण में आ जाता है ये उसको अपने गले से लगा लेता है। हम सबका यही फर्ज भी बनता है कि हम सतगुरु से ब्रह्म ज्ञान लेकर फिर इसके चरणों में जुड़े रहें और मानव मात्र का अंतिम श्वासों तक भला करते रहें और मानव एकता के लिए अपना पूरा जीवन समर्पित कर दें। जो अपने आप को सतगुरु के चरणों में समर्पित कर देता है उसका जीवन सार्थक हो जाता है। निरंकार का ज्ञान गुरु की कृपा से मिलता है। भक्ति के लिए संतों का साथ, संतों की कृपा व गुरु के आशीर्वाद की जरूरत होती है। इस तरह हमें सतगुरु समझाते हैं कि हमने प्रेमा भक्ति करते चले जाना है। नर सेवा नारायण पूजा का जो हमें ये सजीव नारा दिया गया है, इसको सार्थक करना है। हर एक नर में हमने नारायण का दर्शन करना है। इस तरह हमें सतगुरु समझाते हैं, प्रभु को पाने के लिए कहीं जाने की जरूरत नहीं है। मेरे घर में नारायण है, मेरे पड़ोस में नारायण है, मेरी संगत में नारायण है। किसी की सेवा करें, किसी का चरण स्पर्श करें तो परमात्मा को नमन व परमात्मा की सेवा बड़ी सहजता से हो जाती है। इन बातों को हम अपने जीवन में धारण करते चले जाएं और सतगुरु के आशीर्वादों के पात्र बनते चले जाएं। दासी इन्हीं शब्दों से आप जी के चरणों में।
धन निरंकार करती है और सभी के भले की कामना करते हुए दासी सिमरन करवाएगी। सच्चे पातशाह सभी को अपने चरणों से जोड़ के रखना। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राजमाता गुरु बचन अवतार की जय। साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.